Hi everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाला हूं एंड ये जो डिस्कशन रहेगा ये नीट यूजी की सेकंड राउंड की काउंसलिंग के बारे में रहने वाला है कि किस तरीके से आपको पार्टिसिपेट करना चाहिए सो that कि आपको कॉलेज मिल पाए। एंड दूसरी चीज ये भी है कि यहाँ पर अब जो है सेकेंड राउंड के बाद रिस्क बढ़ जाता है, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट राउंड तक आपको फ्री एग्जिट का मौका मिलता है, यानी कि फर्स्ट राउंड में आपने मान लो कि कुछ फालतू के कॉलेजेस अगर फिल कर भी दिए एंड अगर आपने उसमें एडमिशन नहीं भी लिया तो भी आप जो है सिक्योरिटी फीस का जो रिफंड है उसको लेने के लिए एलिजिबल रहते हो, ठीक है। लेकिन सेकंड राउंड ऑनवर्ड्स जो है ये जो आपकी सिचुएशन है ये रिवर्स हो जाती है एंड फिर इसके बाद आपको नहीं चांस दिया जाता इस चीज के लिए कि भाई आपने जो है आ, कोई भी कॉलेज सेलेक्ट करा, अगर आपको वो मिल जाता है एंड मिलने के बाद अगर आप उस पर एडमिशन नहीं लेते हो तो आपकी सिक्योरिटी फीस आपके हाथ से चली जाएगी, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम डिटेल में समझेंगे एंड कट ऑफ के बारे में भी हम लोग डिस्कशन करेंगे कि भाई आप ये जो सेकेंड राउंड की कट ऑफ है वो लगभग कितनी जा सकती है, ठीक है, सभी कोर्सेज के लिए। और दूसरी चीज ये भी है कि उसके बाद जो है बाकी अदर अपॉर्चुनिटीज नीट स्कोर के बेसिस पर आप लोगों के पास क्या है कि अगर एमसीसी के थ्रू आपको कोर्स नहीं मिल पाता है तो आप कहां कहां पर ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग यहाँ पर जो है पहले सेकंड राउंड का शेड्यूल देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखो रजिस्ट्रेशन कल यानी कि फिफ्थ ऑफ सितंबर से यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। अब देखो जिन बच्चों ने फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करा है उनके पास जब वो सेकंड राउंड के लिए लॉग इन करेंगे अपना काउंसलिंग के पोर्टल पे तो उनके पास एक ऑप्शन आएगा कि भाई आप सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हो या एग्जिट करना चाहते हो, तो उसमें से आपको ऑप्शन चूज करना होगा। अगर सपोज आप एग्जिट का ऑप्शन चूज करते हो, ठीक है, कि मान लो आपने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट कर दिया था या आपको कहीं और कॉलेज मिल गया, अब आपको सेकंड राउंड से सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट नहीं करना या उसके बाद किसी भी राउंड में पार्टिसिपेट नहीं करना, तो आप वहां पर बोल सकते हो कि yes that I do not I don't want to participate. इस तरीके से आपके पास एक ऑप्शन आएगा एंड आप वहां से फ्री एग्जिट ले सकते हो, आपको सिक्योरिटी फीस जो है वो आपको रिफंड हो जाएगा, ठीक है। तो कल से जो है रजिस्ट्रेशन फैसिलिटी स्टार्ट हो गई है यहाँ पर और फ्रेश रजिस्ट्रेशन भी किया जा सकता है जिस कैंडिडेट ने फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं करा, अगर वो ट्राई करना चाहता है सेकंड राउंड की काउंसलिंग में तो वो पार्टिसिपेट कर सकता है, ठीक है। और उसके बाद देखो यहाँ पर क्या है कि चॉइस फिलिंग जो है वो आज यानी कि सिक्स्थ ऑफ सितंबर से आपकी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो जिसने चॉइस फिलिंग कल नहीं करी है या जिसने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट करा था, फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन किया था, अब वो सेकंड राउंड में तो रजिस्ट्रेशन करेगा नहीं, उसको सिर्फ सेकंड राउंड में चॉइस फिलिंग करनी है। तो आप लोग जो है अपनी चॉइस फिलिंग आज से कर पाएंगे एंड जो लास्ट डेट यहाँ पर रहेगी वो टेंथ ऑफ सितंबर रहेगी यहाँ पर, ठीक है। तो 10 सितंबर तक जो है आप रात के ग्यारह बज के पचपन मिनट तक जो है अपनी चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। और जो चॉइस लॉकिंग का प्रोसेस है वो शाम को चार बजे से आपका स्टार्ट होगा दस तारीख को, और वो भी रात के ग्यारह बज के पचपन मिनट तक चलेगा एंड रिजल्ट जो है वो आपका थर्टीन ऑफ सितंबर को डिक्लेयर हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर बात करते हैं कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ देखो कोर्सेज में क्या रह सकती है। तो पहले तो आपको ये देखना पड़ेगा कि फर्स्ट राउंड में कट ऑफ कितनी गई है, ठीक है।
तो देखो, मैंने सभी कोर्सेज के ऊपर वीडियो ऑलरेडी अपलोड की हुई है कि एमबीबीएस की कट ऑफ कितनी गई है, ऑल इंडिया कोटा की, बीडीएस की कट ऑफ कितनी गई है और BSc Nursing की कट ऑफ कितनी गई है कैटेगरी वाइज। तो तीनों पर मैंने वीडियोस अपलोड कर रखी हैं। अब आप जिस भी कोर्स की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हो उस कोर्स की फर्स्ट राउंड की कट ऑफ को एक बार जरूर आप चेक कर लो, ठीक है। एंड उसको बाद मतलब ये सिर्फ उनके लिए जो पहले राउंड में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं एंड सेकंड राउंड में आके डायरेक्टली कर रहे हैं, तो उनके लिए ये चीज ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। और जो फर्स्ट राउंड में कर रहे हैं तो पहली चीज तो देखो यही याद रखो कि अगर आपके पास कोई भी बैकअप ऑप्शन नहीं है तो आप जो है कंटिन्यूअसली जितने भी राउंड्स हो रहे हैं एमसीसी के उसमें पार्टिसिपेट करते रहो जब तक आपको एक अच्छा कॉलेज नहीं मिल पाता है, ठीक है। और दूसरी चीज आपको ये ध्यान रखनी है कि फालतू के कॉलेजेस अब आपको बिल्कुल भी फिल नहीं करने हैं, क्योंकि अगर आप करते हो, जैसे मान लो आप दिल्ली से बिलोंग करते हो, अब आपने तमिलनाडु का कोई कॉलेज फिल कर दिया, अब वो पता चला कि इतना दूर है आपसे, ठीक है, लेकिन फिर भी आपने सोचा कि मजे मजे में भर देते हैं, ठीक है, कि मिल जाएगा तो देखा जाएगा, लेकिन अगर वो एक्चुअल में मिल गया, ठीक है, तो फिर क्या होगा, अगर आप एडमिशन नहीं लेते हो तो आपकी सिक्योरिटी फीस रिफंड नहीं होगी। तो सीधा सीधा एक जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट को दस हजार का नुकसान होगा। तो इस नुकसान से बचने के लिए मेरी एडवाइस सभी कैंडिडेट्स को यह है कि भाई आप जो है फालतू के कॉलेजेस को बिल्कुल भी अब फिल ना करें, ठीक है। वही कॉलेज आप काउंसलिंग में फिल करें जिसकी आपको जरूरत है, जिसमें आप एडमिशन लेना चाहते हैं। और आप जो है सभी के कोर्सेज की कट ऑफ देख लें, आप एमबीबीएस की कट ऑफ देख लें, आप बीडीएस की कट ऑफ देख लें, आप BSc Nursing की कट ऑफ देख लें। अब लगता है आपको कि भाई एमबीबीएस में जितनी भी कट ऑफ गई है, ठीक है, जितनी भी रैंक तक कट ऑफ गई है, मान लो कि ट्वेंटी थाउजेंड या जितनी भी गई है, इतनी रैंक तक गई है, तो अगर आपको लगता है कि भाई मेरी रैंक एक लाख है जनरल कैटेगरी में, तो कोई भी पॉसिबिलिटी नहीं है एमबीबीएस में मिलने की, ठीक है। तो आप बाकी कोर्सेज में देखो, यानी कि बीडीएस में आप ट्राई करो और BSc Nursing में ट्राई करो। यानी कि अगर आपको ड्रॉप लेने से बचना है तो आपको सभी कोर्सेज की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहिए। लगता है आपको कि भाई मेरा एमबीबीएस में नंबर नहीं आ पाएगा, इसकी कट ऑफ तो बहुत ऊपर गई है, ठीक है, और मेरे मार्क्स कम है, ठीक है, तो आप जो है BSc Nursing की कट ऑफ देख लो, बीडीएस की कट ऑफ देख लो, तो जिसके नजदीक आपकी रैंक लगती है फर्स्ट राउंड की जो कट ऑफ आई है उसके नजदीक, जिसमें भी जिस कोर्स में भी आपको लगता है कि ये रैंक जो है वो मेरे रैंक से सिमिलर है, मतलब मिलती जुलती है, पास में ही है, ज्यादा दूर नहीं है, तो आप उस कोर्स को भी जरूर सेलेक्ट करें, ठीक है। तो इस चीज को आप अच्छे से ध्यान रखना। और यहाँ पर यही है कि भाई जो भी कोर्स मिल रहा है आप एडमिशन ले सकते हो, क्योंकि एमसीसी में जो BSc Nursing के कॉलेजेस हैं वो भी अच्छे कॉलेजेस हैं, सारे गवर्नमेंट ही हैं, तो आपका ज्यादा कुछ खर्चा नहीं होने वाला। तो भाई ड्रॉप लेने से अगर आपको बचना है तो सभी कोर्सेज में आपको ट्राई करना होगा।
ठीक है ना। तो ये चीज जो है आप अच्छे से समझ लें। और इसके अलावा देखो क्या है कि अगर आपको लाइक कट ऑफ का एक अंदाजा लेना है कि भाई सेकंड राउंड में कट ऑफ कितनी जा सकती है अगर आप किसी भी कोर्स का एनालिसिस करते हो, तो देखो एग्जैक्ट कट ऑफ तो कोई भी नहीं बता सकता, बट ये है कि जैसे मान लो किसी भी कोर्स में आ, हम मान लो BSc Nursing में कह देते हैं कि आ, मान लो कि जनरल कैटेगरी में 90,000 के आसपास कट ऑफ गई है, ठीक है, सपोज तो 90,000 के आसपास गई है, तो आप जो है अगर सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट कर रहे हो तो आप ये मान के चल सकते हो कि भाई उसकी जो कट ऑफ है दस पंद्रह हजार रैंक ऊपर बढ़ सकती है बस, ठीक है, मैक्सिमम बीस हजार रैंक तक ऊपर बढ़ सकती है, लेकिन इससे ज्यादा नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि भाई नब्बे हजार रैंक पर कट ऑफ गई है और आपकी एक लाख अस्सी हजार रैंक है सपोज जनरल कैटेगरी में, और आप सोचो कि मुझे सेकंड राउंड में मिल जाएगा, ठीक है, तो कोई भी पॉसिबिलिटी नहीं है। बट ये है, देखो मैं सभी कैंडिडेट को यही सजेस्ट करूंगा कि अगर आपके पास कोई भी बैकअप ऑप्शन नहीं है, जितने भी राउंड्स एमसीसी के हो रहे हैं आप लास्ट राउंड तक पार्टिसिपेट करते रहें, क्योंकि बार बार आपको कोई रजिस्ट्रेशन यहाँ पर नहीं करना है, ठीक है। एक बार आपने फी पेमेंट कर दी है, बस आपको फिर चॉइस फिलिंग ही करते रहना है जब तक आपको कोई भी सीट अलॉट नहीं हो जाती। तो पहली एडवाइस तो देखो यही फॉलो करो, और मतलब एक्सपेक्टेड कट ऑफ का भी मतलब अंदाजा लगाने से कोई ज्यादा बेनिफिट नहीं होगा, मिलना होगा तो मिल जाएगा, बट आपका काम बस क्या है, ट्राई करना है, ठीक है। और मैंने बता दिया कि जितनी भी कट ऑफ गई है उससे दस पंद्रह हजार या बीस हजार मैक्सिमम रैंक तक आप कंसिडर कर लो कि कट ऑफ जा सकती है आपकी पर्टिकुलर कैटेगरी में, ठीक है। अब बात करते हैं कि बाकी अपॉर्चुनिटीज क्या है। तो बाकी देखो अभी आईजीआईएमएस पटना का एक फॉर्म रिलीज हुआ है जो कि BSc Nursing, बीपीटी और बीएससी पैरामेडिकल और जीएनएम कोर्सेज के लिए निकला हुआ है। ऑल इंडिया कैंडिडेट्स एलिजिबल है उसमें, और नीट स्कोर के बेसिस पर ही सिलेक्शन होगा। तो आपको जैसे लगता है कि भाई BSc Nursing करना था, आपने एमसीसी की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करा, लेकिन आपका आपका चांस वहां नहीं आ पाया, ठीक है। तो 350 मार्क्स हैं, 400 मार्क्स हैं, 380 मार्क्स हैं, 450 मार्क्स है, 500 मार्क्स है, एमसीसी में नहीं मिल पाया, तो आईजीएमएस पटना में जरूर अप्लाई करो। उसमें कैसे अप्लाई करना है, उसका सारा प्रोसेस क्या है, मैंने एक पूरी वीडियोस के ऊपर बना रखी है। फॉर्म उसका जो है ऑफलाइन आपने स्पीड पोस्ट के थ्रू भेजना होगा। तो फॉर्म कैसे डाउनलोड करना है, कैसे प्रिंट आउट निकालना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स भेजने हैं, किस एड्रेस पे भेजने हैं, ये सारी चीजें मैंने उस वीडियो में बताई है। उस वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हो, उसका लिंक मैं आपको कमेंट सेक्शन में दे दूंगा। एंड देखो मैंने काफी सारे कैंडिडेट्स को गाइड करा है सिलेक्शन प्रोसेस के लिए, जैसे कि भाई जैसे नीट का एग्जाम जिस जिसने कैंडिडेट ने दिया था, तो जहां जहां पॉसिबिलिटी हो सकती थी मैंने उनको वहां वहां पर ट्राई करवाया। और आप मेरे चैनल पर कम्युनिटी पोस्ट पर जाके देखोगे तो बहुत सारे कैंडिडेट्स आपको दिख जाएंगे, मैंने उनकी सक्सेस स्टोरी वहां पर पोस्ट की हुई है। तो ये है कि भाई मेरे मेंटरशिप बैच में अगर आप एनरोल करना चाहते हो, आपका नीट स्कोर अगर 400 प्लस है तो आप एनरोल कर सकते हो। एंड जहां पर भी चांसेस होंगे मैं आपको कोशिश करूंगा नर्सिंग पैरामेडिकल कोर्सेज में एडमिशन दिलवाने के लिए, ठीक है।
गवर्नमेंट कॉलेज में। तो अगर कोई मेंटरशिप बैच में एनरोल करना चाहता है तो वो मेरे को टेलीग्राम पर मैसेज कर सकता है। मेंटरशिप बैच में एनरोल करने के जो चार्जेस हैं वो rupees two hundred and ninety seven rupees है एंड ये वन टाइम पेमेंट है। तो आपको एक बार पेमेंट कर देना है, उसके बाद आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा, आपको कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कर दिया जाएगा और उसके बाद मैं आपको गाइड करूंगा कि भाई आपके स्कोर के बेसिस पर आपके पास क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज हो सकती हैं, ठीक है। और आईजीएमएस पटना के बाद अब एक फॉर्म और आएगा जो कि जिपमर पौंडीचेरी का है। तो जिपमर पौंडीचेरी या पुडुचेरी जो है वहां पर भी BSc Nursing और बीएससी पैरामेडिकल कोर्सेज में एडमिशन जो है वो नीट स्कोर के बेसिस पर ही होता है, ठीक है। तो वो नीट स्कोर के बेसिस पर होता है, तो वहां पर भी ट्राई आप कर सकते हो, लेकिन अभी उसका फॉर्म रिलीज नहीं हुआ, जब होगा तो मैं बता दूंगा। उसके लिए आप जो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ठीक है। तो अब इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। बाकी आपके जितने भी डाउट्स हैं आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, और टेलीग्राम आईडी जो वो मैंने आपको दे दी है, जिसको मेंटरशिप बैच में एनरोल करना है वो कर सकता है, मेरी पर्सनल गाइडेंस ले सकता है नीट स्कोर के बिहाफ पर अगर उनको एडमिशन चाहिए, ठीक है। एंड बाकी जो भी डाउट्स हैं कमेंट सेक्शन में बता देना, और वीडियो अगर पसंद आई तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। Okay, so thank you and have a nice day.